इस जीत के मायने क्या हैं आप पार्टी के लिए और BJP के लिए, अगर वो तीन से तेरह के आंकड़े तक पहुंच पाई है तो उस पर इस वक्त हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले अरुणोदय, आपसे जानना चाहती हूँ, क्या लगता है आपको BJP तीन से तेरह तक ही क्यों पहुंची, उससे आगे उनका आंकड़ा क्यों नहीं पहुंच पाया? लेकिन एग्रेसिव कैंपेनिंग तो उनकी बहुत दिखी।
जी, कैंपेनिंग तो अग्रेसिव थी, लेकिन जो मुद्दे कैंपेन के लिए चुने गए थे उस पर सवाल खड़े ज़रूर होंगे, क्योंकि अगर आप दिल्ली की सड़कों पर जाएंगे तो आप देखेंगे जो बड़े-बड़े जो प्रचार के पत्र जो लगे हुए हैं उनमें किस टाइप के मुद्दे थे। आर्टिकल 370, ट्रिपल तलाक, इन सब चीज़ों को लेके जब दिल्ली वासी जो है वो देख रहे थे तो इससे जो अभी आंकड़े जो आ रहे हैं उनसे साफ मालूम पड़ता है कि ये इश्यूज़ जो हैं वो उनके लिए नॉन इश्यूज़ थे। उनके लिए क्या इश्यूज़ थे? Education, sanitation, transport, free electricity, ये सब चीज़ चीज़ें जो है उनके लिए प्राथमिकता लग रही थी। तो कहीं ना कहीं ये ज़रूर हुआ है कि BJP ने सोचा कि अभी जो उनकी लहर दौड़ रही थी ये नेशनलिस्टिक इश्यूज़ को लेके, शायद वो दिल्ली में भी काम कर जाए। लेकिन ये भी देखना ज़रूरी है कि ये छठा इलेक्शन है हाल फिलहाल में, स्टेट इलेक्शन जो BJP हारा है, तो इसको लेके BJP के लिए कई सवाल खड़े होते हैं कि क्या वो आगे चलकर नेशनलिस्टिक इश्यूज़ के ज़रिए उनके बल पर, उनके आधार पर आगे भी काम कर सकते हैं या उनको और बारीकी में जाना पड़ेगा।
तो BJP के लिए बहुत सारा फूड फॉर थॉट तो है ही है, लेकिन आपसे जानना चाहूँगी पंकज, आपके लिए क्या कोई सबक भी है इसमें, या फिर आप अपने ये जो बिजली और पानी और स्वास्थ्य सेवाओं के लिए जो मोहल्ला क्लिनिक खोले थे बस उन्हीं के बिना पर वो जीत गई?
देखिए, आम आदमी पार्टी ने पूरे इलेक्शन कैंपेन के दौरान शुरू में हम ये कहें तो उन्होंने अपना फोकस रखा अपने काम पे। उन्होंने कहा कि हमने ये किया, हमने शिक्षा के क्षेत्र में ये किया, हमने बिजली पानी मुफ्त दिया यहाँ तक लोगों को। लेकिन जैसे जैसे कैंपेन आगे बढ़ा सरोज, वो भी उस ट्रैप में आए, ये सच्चाई है, आप माने या ना माने, ये सच्चाई है कि BJP ने जो एग्रेसिव कैंपेनिंग की, खासकर शाहीन बाग जैसे मुद्दों पर, राष्ट्रवाद के मुद्दे पर, उनके कई नेता, सेंट्रल मिनिस्टर अमित शाह खुद दिल्ली की गली गली में वो घूम रहे थे, तो आम आदमी पार्टी भी उस ट्रैप में आई। लेकिन उसने स्ट्रेटजी भी अच्छी बनाई कि उसे कहाँ बोलना है और कहाँ नहीं बोलना है। उन्होंने अपने काम को तो आगे रखा ही, लेकिन साथ में उस ट्रैप में नहीं आए जिस ट्रैप में BJP उनको लगातार खींचने की कोशिश कर रही थी। जहां तक उनके लिए गेन की बात है तो ये अवश्य है कि उनकी सरकार बन रही दिख रही है इस समय, बहुमत भी आसानी से मिल रहा है, लेकिन दस सीटें उन्होंने गंवाई हैं। इस दस को आम आदमी की मेरे हिसाब से कमजोरी कहना ठीक नहीं होगा। ये दस BJP ने अपने एग्रेसिव कैंपेनिंग से जीती है, लेकिन वो इस स्तर पे नहीं जीत पाए हैं कि आम आदमी पार्टी को बैकफुट पर ला सके।
अनुरोध, आप जब बात कर रहे थे उनकी फेलियर की, आपने मुद्दे गिनाए जिनसे वो रेजोनेट नहीं कर पाए। पंकज कह रहे थे कि उस ट्रैप में वो फंस नहीं पाए, लेकिन कहीं कहीं BJP भी ट्रैप में फंसी नहीं। उन्होंने बार बार कहा कि मुख्यमंत्री घोषित करो, लेकिन अमित शाह कहते गए कि दिल्ली की जनता ही मुख्यमंत्री है। लेकिन आज जो करंट वाला बयान दिया था उन्होंने, उसका क्या एनालिसिस हो, करंट कहाँ लगा है?
<laughs> करंट तो देखिए कहाँ लगा है ये आगे विश्लेषण की बात है कि, लेकिन कई जगह करंट ज़रूर लगा है। और एक चीज़, लेकिन मनोज तिवारी, अभी मैं उनका एक इंटरव्यू सुन रहा था और कई पत्रकार उनसे ये सीधा सवाल पूछ रहे थे कि भाई जिम्मेदारी लेने के लिए आप तैयार हैं कि नहीं, तो उन्होंने सीधा कहा कि देखिए हमारी छाती तैयार है कि जहाँ पे भी गोली लगे हम छाती पे लेना हम हम ले सकते हैं।
मनोज तिवारी अपनी कुर्सी बचा पाएंगे इसके बाद?
लेकिन एक जो है एनालिसिस ये आया कि कहीं ना कहीं दिल्ली ने उनको अपना नहीं माना और ये सवाल भी खड़ा हो रहा है। लेकिन एक सवाल मैं ज़रूर बताना चाहूँगा जिस पे शायद आगे भी बातचीत करनी करना ज़रूरी है, मनीष सिसोदिया के बारे में। मनीष सिसोदिया जो कि एक आम आदमी पार्टी के बहुत एक एक चेहरे थे, उन उनके जो है प्रांत में क्या हुआ उसको लेके भी कई सवाल खड़े हुए हैं आम आदमी।
तो मनीष, जो विकास का मॉडल आम आदमी पार्टी क्रिएट करती आई है, उसमें हमेशा ये कहा जाता है कि हमने शिक्षा में बहुत काम किया। कहीं ना कहीं मनीष मनीष सिसोदिया अगर पीछे चल रहे हैं, कभी आगे हो रहे हैं कभी पीछे हो रहे हैं, तो क्या बहुत मतलब आसानी से जीत तो उनकी नहीं कही जाएगी। तो क्या माना जाए कि जनता ने ये भी कहा है कि अपने क्षेत्र में भी थोड़ा काम करो?
बिल्कुल, ये तो होता ही है, लेकिन सरोज इसको थोड़ा दूसरे नज़रिए से भी देखने की ज़रूरत है। यहाँ पर वोटर के कैरेक्टर को भी समझना ज़रूरत है, उसके क्षेत्र को समझना ज़रूरी है। BJP ने अगर कुछ शहरी मतदाताओं को या कुछ हिंदी वोटरों को अपनी ओर खींचने की कोशिश की है तो कहीं ना कहीं वो विधानसभा क्षेत्र में उस वोटर वर्ग को भी बताता है। इस दिशा में हो सकता है, मैं श्योर नहीं हूँ, जब वोट परसेंटेज आएंगे तब पता चलेगा कि मनीष सिसोदिया उस ट्रैप में आए, क्योंकि केजरीवाल के बाद दूसरा बड़ा चेहरा आम आदमी पार्टी में है। और अगर वो हारते हैं तो मुझे 2014 का लोकसभा चुनाव याद आता है जब BJP बहुमत के बावजूद भी अरुण जेटली अमृतसर से हार गए थे। तो ये आम आदमी पार्टी के लिए रियल सेटबैक होगा कि फिर उसको कहाँ से वो लेके आएंगे, किस तरह उसको अपने सरकार में वो शामिल करेंगे। तो आम आदमी पार्टी के लिए जरूर मनीष सिसोदिया अगर वो हारते हैं, क्योंकि मुझे लगता है कि अभी शुरुआती दौर है, हो सकता है कि वो वापसी कर पाएं, क्योंकि अंतर हजार डेढ़ हजार का ही चल रहा है।
हाँ, अभी कुछ चार हाँ, लेकिन मनीष सिसोदिया के बाद केजरीवाल को सोचने की ज़रूरत पड़ेगी ज़रूरत पड़ेगी कि क्योंकि आतिशी मरलेना वो भी एजुकेशन के सेक्टर में जो सबसे ज़्यादा काम किया उन्होंने, उसके दोनों जो पाइनियर्स माने जाते थे वो अरविंद मनीष सिसोदिया और आतिशी मरलेना, वहाँ भी वो भी बहुत ज़्यादा आगे पीछे आगे पीछे हो रही हैं, तो क्लियर कट मेजॉरिटी वहाँ भी उनकी देखती हुई नजर नहीं आती।
बिल्कुल, मैं उसको उसी से जोड़ के देखना चाहूँगा कि यहाँ पर व्यक्ति के अलावा, पार्टी के अलावा कई विधानसभा क्षेत्र का अपना जो कैरेक्टर है ना, वो भी कहीं ना कहीं पिक्चर में, हाँ हाँ बिल्कुल प्रोफाइल आ रहा है।
प्रोफाइल कैसे कैसे लोग वहाँ पे वोटर्स हैं।
और जिस तरह BJP ने गेन किया है जहां जहां, अगर हम उसका विश्लेषण करेंगे तो हमको ये ज़रूर पता चलेगा कि मध्यम वर्ग वोटर में जाति के आधार पर, कुछ धर्म के आधार पर BJP ने अपनी पैठ तो बनाई है, इससे आप इनकार नहीं कर सकती हैं। और हम चर्चा पहले भी कर रहे थे न्यूज़ रूम में कि आम आदमी पार्टी का वोटिंग परसेंटेज दरअसल गिरा है पिछले साल के, पिछले विधानसभा चुनाव के मुकाबले।
ये जानना चाहूँगी, कुछ ऐसे लोगों को भी उन्होंने ट्वीट टिकट्स दिए थे BJP ने, जैसे हरिनगर से दिया था बग्गा को और कपिल मिश्रा को, जो सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते थे और कैंपेन उस तरफ से मोड़ना चाहते थे, वो लोग भी ट्रेल कर रहे हैं। इससे भी कोई पत, बात पता चलती है BJP को सबक लेने की ज़रूरत है कि ज़मीन के नेताओं को ज़्यादा देने की तरजीह देने की ज़रूरत है?
जो हम बिल्कुल, जो हम अग्रेसिव कैंपेनिंग की बात कर रहे थे उसका एक उदाहरण आप ले सकते हैं। ये जो तेजिंदर पाल बग्गा थे और कपिल मिश्रा, हम लोगों ने सोशल मीडिया पे जो उन्होंने जिस तरीके के बयानबाजी करी है उससे कई सवाल भी खड़े हुए थे, आपत्ति भी लोगों ने जताई थी, लेकिन वो एक अग्रेसिव कैंपेनिंग का एक हिस्सा था। और लेकिन अगेन अगर आप रिजल्ट्स देखें तो दोनों जो है अभी पीछे चल रहे हैं। तो इसको लेके ये भी साफ बात सामने आती है कि इस टाइप के पॉलिटिक्स को दिल्ली में रिजेक्शन, दिल्ली में रिजेक्शन हुआ है। लेकिन अगर आप दूसरे तरफ से भी देखें, जैसे जैसे पंकज भाई कह रहे थे हमको कि ये स्टेट इलेक्शंस और सेंट्रल इलेक्शंस में बहुत ज़मीन आसमान का फ़र्क हो जाता है। तो इसीलिए मैं वापस उसी मुद्दे पे आऊँगा, उसी बात पे आऊँगा कि जो स्टेट इश्यूज़ हैं, शायद स्टेट इश्यूज़ पे BJP ज़्यादा बोल नहीं पाई, वो नेशनल इश्यूज़ पे रह गई। इसलिए नेशनल पॉलिटिक्स में अलग उदाहरण हमने देखा, अलग नतीजा देखा, और स्टेट में हम अलग देखते आ रहे हैं लगातार।
सरोज, जब रामलीला मैदान में आपको याद होगा कि पीएम ने रैली की शुरुआत की थी, एक तरह से दिल्ली विधानसभा चुनाव का पार्टी का प्रचार शुरू किया था, तो ठीक है उन्होंने सीएए का मुद्दा भी उठाया, सारी कुछ हुए, लेकिन साथ में उन्होंने कुछ विकास की भी बातें की। लेकिन जैसे ही कैंपेन शुरू हुआ, फिर शाहीन बाग और राष्ट्रवाद और गोली मारने के सारे मुद्दे इतने हावी हुए कि फिर ये सारी चीज़ें बैकग्राउंड में चली गई। तो जब आप विधानसभा का चुनाव लड़ते हैं तो ठीक है कि आप राष्ट्रवाद की बात भी करते हैं कि उनका उनका वोट बैंक है, लेकिन कुछ तो आपके पास डेवलपमेंट का प्लान होना चाहिए और BJP इसमें पूरी तरह नाकाम।